पुलिस ने मुख्य आरूपी तौफी को गिरिफतार किया है कल कॉलिज के बाहर हुई थी इस शात्रा की हत्या एक्जाम देने कॉलिज गई थी विकॉम फाइनल इयर की शात्रा एक्जाम के बाद की गई थी अपरहन की कोशिश अपरहन की कोशिश में नाकाम होने पर अपराधी ने गोली मार दी ये CCTV में ये पूरी वार्दात जो है वो कैद हो गई थी जो तस्वीरें आप इस वक देख रहे हैं दिन दहाडे इस छात्रा की हत्या कर दी गई पहले अपरहन की कोशिश उसे कार में घसीटने की कोशिश की गई लेकिन जब ये कोशिश सफल नहीं हो पाई तो फिर छात्रा का गोली मार कर उसका मर्डर कर दिया गया परिक्षा देने गई थी कॉलेज ये छात्रा और जैसे ही वो अपने कॉलेज से बहार निकली ये दो शक्स थे जो वहाँ पर उसका इंतजार कर रहे थे उसे पहले कार में घसीटने की कोशिश की गई लेकिन जब ये कोशिश कामयाब नहीं हो सकी तो फिर गोली मार कर इस छात्रा की हत्या कर दी गई दिन दहारे और मुखे जो आरोपी है तोफीक उसकी गिरफतारी हो गई है लेकिन उसके साथ जो साथी आया था दूसरा शक्स वो अभी भी पुलिस की गिरफ से बहार है और ये जो आप तस्वीरें देख रहे हैं ये जो वहां सीसी टीवी लगा हुआ था उसी में तस्वीरें रिकॉर्ड हो गई ये पूरी वारदात सीसी टीवी में कैड जो आप इस वक देख रहे हैं अपने टेलिविजिन स्क्रीन्स पर और बड़ा सवाल ये कि बल्लब गड़ की बेटी के गुनेगार को सजा कब मिलेगी आए दिन इस तरह की वारदाते हो रही हैं अपराधियों के हौस्टे बुलंद हैं तो सजा कब होगी कब इनसाफ मिलेगा बल्लब गड़ की इस बेटी को और इसी घटना के खलाफ विरोध प्रदर्शन भी हो रहा है जो स्थाने लोग हैं उनमें जबर्दस गुस्सा है रोश है इस घटना को लेकर और इस तरह के विरोध प्रदर्शन हम देख रहे हैं अलग-अलग जगों पर हो रहे हैं पहले हाथरस में इसी तरह की घटना हुई हाथरस के बाद बलरामपूर और ना सिर्फ यूपी में ये राजे बदल जाता है जगह बदल जाती है अपराद की लेकिन इस तरह की वारदातों में लगातार इजाफा हो रहा है और जब हम पीछे मुड़कर देखते हैं 2015 में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की मुहिम की शुरुआत की थी और हर्याणा के पानिपत से इस मुहिम की शुरुआत की गई थी और देखिए आज हर्याणा के बल्लबगड की तस्वीर आप देख रहे हैं पांच साल के बाद अपराद के जो आखड़े हैं वो बढ़ते ही जा रहे हैं वो घटा नहीं है आखड़ा अपराद लगातार हो रहे हैं देश की बेटियों के खिलाफ और ये सिलसला कब और कैसे थमेगा ये बड़ा सवार लेकिन जवाब नहीं मिलता और अपराद जैसी घटनाओं पर भी जो सियासी दल हैं वो सिर्फ सियासत करते हैं, आरोप प्रत्यारोप का दौर होता है और उसके बाद हम सब कुछ भुला कर आगे बढ़ जाते हैं और दूसरी वारदात होने का इंतजार करते हैं. अब ये एक तरह से आदद बन चुकी है, लोगों की ये सुनने की आदद की अपराद की एक और घटना हो गई और सियासी दलों की अपनी आदद की वो इन मामलों पर सियासत करते हैं और आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन बदलता कुछ भी नहीं. देखे, अभी नवरात्र का पावन पर्व था, जो की पूरी धूमधान से पूरे देश में मनाया गया, बड़ी-बड़ी बाते हुई कि बेटियों को देवी के तौर पर पूजा जाना चाहिए, कन्या पूजन होता है, लेकिन उसके बाद की ये तस्वीर दिल दहला देने बहुत ही शर्मनाक, इंसानियत को शर्मसार कर देने वाली, और हमारे साथ इस वक्त संजीव कौशिक जुड़े हुए हैं, एलन राउस साब भी हैं, एलन राउस साब मेरा बहुत सवाल बार बार घुम कर देखे, वही आ जाता है, ये कब रुपे रुकेगा, कैसे जब एक तरफ तो पुलीस और प्रसासन सक्त होंगे इन अपराजियों के खिलाफ, और दूसरा सामाजिक जो बुराई है, मैं इसको सामाजिक बुराई समझते हुए हमारी मानसिक्ता को चेंज करना होगा, हमारे समाज में बहु बेटियों का और बेहनों की इज़त करने के हमारे अपने बच्चों को सिखाना होगा, सुरू से ही, स्कूल लेवल से, पहले घर से, फिर स्कूल से, फिर समाज में रहते हुए उनको बताना होगा, कि ऐसी बहन बेटियों आपके भी घर में हैं, ये सब जब तक दिमाग में, इन अपराजियों के दिमाग में नहीं साथ, अपराद कभी खतम नहीं हो सकते, ये मैं आपको क्लियर कर दूँ, अपराद होंगे, लेकिन अपरादों में कमी लाना पुलिस की जुमवारी है, अपरादों को रोकना पुलिस की जुमवारी है, अगर अपराद हो जाता है, उसकी इन्वस्टिकेशन इत्स तरीके से जाए कि अपरादी उस सजा से बत नहीं पाए हमारे देश में सबसे बड़ी जो कानूनी प्रक्रिया है वह एक तो लंबी प्रक्रिया है और उसमें भी एक ये प्रावधान है कि इस पर कही ने कही अपरादी लोंग ट्राइल की वज़े से बहुत लंबे समय की ट्राइल के वज़े से लेकिन अपराद नहीं बदलता और नहीं उस पर होने वाली सियासत बदलती है परमान साथ इसके लिए मेरा मानना है कि लगारा कानून बेवस्ता लचर सरकार की जुल्मल रनीती और कहीं न कहीं इसके लिए अधालते भी दोशी है और उसको भी हम दोशी इसलिए मानते हैं चुकि सब कुछ आपके सामने और हमारे सामने घर्टा है निर्भाया जैसा कान्ड हम देखते हैं और उसको अधालतों में सिद्ध करने के लिए कि ये दोशी है हमें साथ साल से ज़्यादा वक्त लग जाती है इसके बारे में सरकारे क्यों नेशन जीबिगी से कोई काम करती है और उसके बारे में थोश एक रनिती बना कर कि कम समय में इन अपराधियों को कम से कम सजा मिले ताकि लोगों को जेहन में जाए कि ऐसे अपराधि को कहीं समाज और कानून बक्सने नहीं जा रहा और जल्द लेकिन पहुंचने के बाद में सारी बादे भूल जाते हैं जी बलकुल ना पुलिस का कौफ है ना ही कानून का कौफ है देशरतन निगम जी भी हमारे साथ हैं देश रतन निगम जी, 2015 में प्रधानमती नरेंद्र मोदी ने हर्याना से ही बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, मिश्न की शुरुआत की थी लेकिन उसके बाद के आंकडों पर अगर नज़र डालें, तो ये बढ़ते ही जा रहे हैं 2016 में 9,849, ये NCRB के मैं आंकडे कोट कर रही हूं, और उसके बाद 2017 में 11,370, 2018 में 14,326, और 2019 में 14,683, यानि की कोई गिरावट नहीं है, ये तो बढ़ते ही जा रहे हैं देखिए वैसा अभी कोशिक जी बोल रहे थे, कि जो भै है कानून का, उसमें कहीं न कहीं कमी आईए, दूसरा पहले बहुत सारे मामले जो होते थे, जो बच्चियों के खिलाफ, बीटियों के खिलाफ, और ओरतों के खिलाफ होते थे, वो उपर उभर के नहीं आते थे, औ और कानून विवस्था के कारण और हमारे जो कोट कचेरी है, उनके कारण भी जब उनको लगता है कि अब उनकी सुनवाई होगी तो इस तरह के मामले भी बाहर आ रहे हैं, चाहे वो रेप से संबंदित हों या और भी कोई जो मामले होते हैं, उनमें लोगों में महिलाओं म हिम्मत आ रही है, वो सामने आके वो अपनी रिपोर्ट लिखा रहे हैं, तो इसके कारण से भी कुछ मामले बढ़ रहे हैं, लेकिन भै कानून का जरूर होना चाहिए, नियाए विवस्था को ऐसे चीजों को दस साल ना लटका के बजाए, इसको साल भर में अगर इनका नि आई विवस्था पे फरक पड़ता है, देखिये सरकार अपनी तरफ से काम कर रही है, दूसरा समाच का जो रोल है हमारा, उस पर भी हमको विचार करना चाहिए, कहीं न कहीं हमारी समाच की जो जिव्मेदारी है, वो भी कहीं न कहीं से कमी नजर आते है, यही बात प्रधाम भी इस समाज में नहीं देख पाएंगे विशाल पांडे हमारे साथ हैं विशाल आप तो हात्रस में इतने दिन रहे वहाँ पर जिस तरह की अपराद की घटना हुई हमने सियासी परेटन भी होते हुए खूब देखा आब ये बल्लब गड़ में हो गई तो जगह बदल रही ह है लेकिन हम कह रहे हैं कि अपराद के जो आंकड़े हैं वो नहीं थम रहे हैं और बिलकुल में मांसा के और खास तोर पर जो महिलाओं के खिलाब अपराद है जो बेटियों की सुरक्षा होनी चाहिए वो नहीं हो पा रहा है और जिस तरह की घटना बल्लब गड़ में तो ये घटना दिखाती है कि जगे भले बदल जाए पर घटना एक जैसी हो रही हैं बच्चियां सुरक्षित नहीं रह पा रही हैं बेटियां सुरक्षित नहीं रह पा रही हैं और इसलिए बल्लब गड़ में जो घटना हुई है ये दिखाता है कि आखिरकार डर नाम की चीज इन अपरादियों में नहीं रह पा रही है और जो बनलब गड़ के लोग हम भी रास्ते में हैं वहाँ पर पहुचने वाले हैं वो सोहना रोड पर बैठे हुए हैं प्रदर्शन कर रहे हैं सोहना रोड को जाम किया हुआ है उनकी मांग यही है कि जो आरोपी है उनको ज खुले तोर पर पढ़ पाएंगी घूम पाएंगी सड़क पर निकल पाएंगी ऐसी घटनाएं कहीं न कहीं समाज में डर का माहुल जरूर पैदा करते हैं मिमान सा जी बिलकुर और इस वक्त हमें जो जानकारी मिल रही है पुलिस मौके पर पहुची हुई है और तौफीग जो मुख्य आरोपी है उसकी गिरफतारी हो गई है लेकिन जैसा कि आप इस तस्वीरों में भी देख पा रहे हैं ये दो शक्त साय थे इन में से एक की गिरफतारी अभी तक हुई है लेकिन एक आरोपी अभी भी पुलिस की गिरफ से बाहर है और यह आप देख रहे हैं मौ रखाश कर अगया है गोंटन मेरे और आप्सटोरे. स्वी कर दो देखले है